मध्धुआ आज प्रस्तत है श्री जैशंकर प्रसाद की सुप्रसिद्ध कहानी मध्धुआ का ये रेडियो नाट्टे रूपांतर रूपांतर का रहें श्री सत्तेंद्र शरत तो सुनिये नाटक मध्धुआ खुब भाई खुब बहुत ही दिल्चस्पक्सा सुनाया है आज तुम सरकार आज तो मैं मूड में हूँ क्यों आज भी पीकर आया हो पीकर अरे क्या कहते हैं सरकार आज साथ दिन हो गए सरकार पीने की कौन कहें चुई तक नहीं सरकार अज तो कई दिन हुए सरकार साथ दिन से भी ज्यादा हो गए मैं अपनी कोठरी में अंधेरे में बोतन हुँ डेलने लगा सरकार तो कोट पे कुछ बूंदें ये रखेंई हैं तो साथ दिन से एक बूंद गले के नीचे नहीं उतारें जियां सरकार अजे उतारता कैसे कुछ जुगाली नहीं हुआ आप तो जानते हैं ठाकूर साथ अब मेरे पास कोई काम धन्दा तो है नहीं अपना तो यही है सरकार के बाचीज से खुछ होके किसी ने कुछ दे दिया तो अपने भी मौज मना ली सरकार वरना क्या तुम हमेशा सही निठल दे हो अजी नहीं सरकार पहले साना कघने का काम करता था है यही सरकार चाहलू छुड़ी तेस करने का काम तभी यह लठ बड़ गई सरकार तीरे-दीरे सर प्रकुसर पर करदा हो गया एक दिन सरकार जिसने रुपए कर्द दिये थे ना उसने मशीनी छीन ली हमारी बस यू समझ लीजे सरकार के दोनों हाथ ही कट गए हमारे तो तभी से ये मुसाहिवी का धंदा पकड़ा है आप जैसे दाता लोग मिल जाते हैं हमारे तुमारा काम चल जाता है छलिदफें जाता है सरकार, हमारे कॉन से बीवी, बच्चे है अकेली जान है इस पेट का कुगा किसी ना-किसी तरह भरी जाता है सरकार किसी ना-किसी तरह कुब खुब तो आज पिऊगे ना जूट गयसी कहूं सरकार आज तो जतना मिलेगा सब की पीऊंगा सरका अजी साथ दिद मैंने चने चमैने पर विताए हैं आखर किसलिए सरकार साथ दिन पेट काटकर आच्छा भोजन मैं करके तुम्हें पीनी की सूजी है यह भी खूब है सरकार माजवार की एक घड़ी लंबे दुख भरे जीवन से अच्छी उसकी खुमारी में रूखे दिन काट तो लिये जा सकता भाई खूब भाई बहुत हूब तुम बहुत दिल्चस्प बातें करते हो अच्छा आज दिन पर तुमने क्या क्या किया मैंने सरकार अच्छा तु सुनिये सरकार आज सविरे बहुत कोरा पड़ रहा था ना सरकार मेरे धुमा से कंबल की तरह वह भी सूरज के चानों तरफ लिफटा हुआ था हम दोनों ही मूँ चुपाए बड़े थे सरकार भाई इस मूँ चुपाने का भी तो कोई कारण होगा अच्छा फिर उठे कब अजी जब बारा बज़े धूब निकली सरकार सलाचार होके उठना ही पड़ा मुझे भी हात मुधोने में मुझे जो दुख हुआ सरकार हुओ क्या कहने की बात है जेव टटोली सरकार तो कुछ बचे हुए पैसे दीख गए अब सरकार चना चवाने से तो दाद भाग रहे थे कट-कटी लग रही थी सो पराठे वाले क्या पहुचा दीरे दीरे खाता भी रहा अपने को सेकता भी रहा अच्छा फिर फिर सरकार वो जो पैसे खतम हो गए तो गोमती किनारे चला गया खुमते घुमते अनेरा हो गया सरकार बुने पढ़ने लगी उसी बखर ध्यान आया के परसो लल्लू जमादार ने बताया था एक दो दिन में तो सरकार आने वाले है सोचा जाकर देखाओं क्या आप आगए है या नहीं सरकार सुबस आपके पास भागा हुआ चला आया सरकार अच्छा जिया तुम्हारी वज़ा से मेरा भी दायम अच्छा भी जाता है सवाद की किरपा है सरकार अच्छा तुमने उस दिन जो गडरी की लड़की की कहानी सुनाई थी जिसका अच्छा आसिफ दौला ने बुटे के भुने हुए दानों के बदले मोतियों से बढ़ दिया था वो क्या सच है सच है अरे वो गरीब लड़की भूक से उन्हें चबा कर थू थू करने लगी सरकार रोने लगी बड़े लोग ऐसी निर्दे दिल लगी तो कर ही बैटते हैं और बलपण कहते किसे हैं अरे कंगाल तो कंगाल ही है मूर्ख लड़की भड़ा उसने कभी मोति देखे होंगे भुटे के दाने समझ उन्हें चबाने लगी होगी जे हैं सरकार मैं सच कहता हूँ आज तक तक तुमने जितनी कहानिया सुनाई यह सब में बड़ी तीस थी शहजादों के तुख़डे रंग महलती अभागनी बेगमों के निश्फल प्रेम की करुण और पीला बरी कहानिया यह तुम्हे आती है अमीरों की रंग्रलियां तुखियों की दर्द भरी आहें रंग महलों में घुल घुल कर मरने वाली बेगमें अपने आप ही सर में चक्कर गाटी रहती हैं सरकार मैं तो सरकार उनकी पीडा से रोने लगता हूं देखें मैं सरकार अमीर कंगाल हो जाते हैं बड़ों-बड़ों के खमंड चूर होकर धूल में मिल जाते हैं सरकार और फिर भी देखिये ना सरकार यह दुनिया कैसी पागल है कैसी पागल है मैं तो सरकार दुनिया के पागलपन को भूलने के लिए शराब पीने लगता हूँ सरकार वरना ये बुरी बला भला मैं अपने गले लगता हूँ अच्छा, सरकार को शहेद नीदा रही है हाँ, हाँ, अजर तुम माप जाओ, मुझे नीदा रही है और ये लो एक रुपिया ये लेते जाओ रुपिया, अच्छा, अच्छा, बड़ी कृपा आपकी सरकार अच्छा, जरा ललू को मेरे पास भेजते जाना अपनी कोठरी में होगा अभी भेजता हूँ रोता क्यों है मदवा, कुवर साब ने दो ही लाथ तो लगाई है कोई गोली तो नहीं मार दी पर मैने तो मदवे जा सोरे, नख्रे नकर, अगर मैर उड़िया तो खालो देड़ दूगा, समझा ना अज़ता है ती शामता लेए अब भाता है या नहीं यह ले यह ले यह ले अब बता अब भाता है यह नहीं यह और मार खाने पर तुला है है वह चोकरे क्या लल्लू जमादार ने तुझे निकाल दिया है हाँ बहुत दुष्ट है सुन्वे अब तु कहा जाएगा भातक के बाहर यह रहूंगा तुझे मादार आंके फिर भीटेगा अच्छी बात है तु मेरे साथ आजा चल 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 रोना बंद कर चुपचा पाजा मेरे साथ चल हुआ हुआ है हुआ है क्या ठूट रहे हो माचेस मिल गई मिल गई जरा धिबरी जला लूँ अरे तुझा तुझा ठंड लग रही होगी ढंके कपड़े तक तो है नहीं तिरे पाज ऐसा कर यह कंबा लोड़ ले समझा अरे यह क्या छोकर है फिर रोना शुरू कर दिया अब क्यों रोता रहे बता ना रोता क्यूं है हिरे तो मा कैया थे तो नहीं काया startups है मैं जे डिन्मादार के थे नोकर्स नहीं कॉच़्ारा रोता १ेक। मैं यह दो विए तो कहने जमादार के पास मिला हम डाईन बता मार तो रोज ही घाता हुँ तो लोग आवाश तो खाना भी आज ज़ीने और मिला तो नो बजे तक और भी उनका कुछ काम करना पड़ा आटा रखना ही सका, रोटी बनती तो कैसे जमादार के बाज यही तो कहने गया था बर उनसे मुझे भीज़ना यू रूकर दिया क्या मुसीवत है अब तेरे लिए खाने का प्रबंद करना पड़ेगा एक प्राथे का टुकुना रखा था मैने यह कंबल के नीचे पतानी कहा गया है चुए ले गया होगे तो चलो मिल गया यह रहा ले वे तूसे चमा मैं तेरे गावरने के लिए बाजार से कुछ ले आओं अच्छा जी और सुन्दे छोकरे रोना मत समझा रोएगा तो मैं बहुत पीटूंगा समझा बहुत पीटूंगा रोने से मुझे बड़ा बैर है पाजी कहीं का मुझे लुलाने के लिए आदम का कहीं सा अच्छा मैं आरी आता हूँ दस बज गए पताने कोई दुखान खुली होगी ये नहीं होगी नहीं खुली होगी तो क्या खुलवा लूँगा कोई उदार थोड़े लेना है अच्छा जीम में एक रुपया है एक रुपया ठीक है वाराने का एक पवा चाराने की पकोड़ी तो अनिपयों के कैदा पोड़ के बसक्राइगे है कि आरे आज्य से कभी दूसरों के खाने कामने इससक्की तो इसके लिए ज्यादे कब्रबंद करना पड़ेगा इसक्की देदार निप्लेरह में आजिते हैं educating आज ये भी करना ही पड़ाएगा, इश्वर भी बैठे बिठाए मुसीवत भेज देते तो सुन रहे हो ना लाला साम लाज जाएगो बिंदि ब्रजिबासी एक लंग तो सगरे गाम के चुने भै पठे, हाथ में लठ लिये भै और दूसरी लंग में मत्रा चौबे, अकेलो एक मिनट के ताईं तो जे जान लेओ लाला, मेरी आखिन के आगे न चत्तर मंडल नाच गयो, पर दूसरी मिलट, मैंने मुरली वारे को ध्यान कियो और कलक्ती भै आवाज में जी ललकारे हो, कि तुम्मे ते जिनने अपनी मैयो को दूद पियो है वो आजावे मत्रा चौबे के समुई, साच मानियो लाला, बल भर को सनाटो सो चाने हो सबन की नाली मर गई, ते दूसरे मिनट, आखिन ही आखिन में सैन मटकाए के, ते सारे तितर बितर है गए सोई मैं हूँ, मोचन पे ताओ देतो भैयो, अकलतो घर कूँ चलो आयो वह वह, कहा बात है अरे दीन बाद में हाक ना चौबे जी, पहले अपनी लांग तो सवालो लांग, डीली हो गए यह कौन है, शराबी, आज इधर को रास्तों कैसे भूलो भाया, हमने तो बहुत दिनन ते नमकीन रखनों बंद कर दियो है अरे कोई बात नहीं लाला, मुझे थोड़ी मिठाई दे दो, मुझे आज तुम्हारी बहुनी जरूर करानी बहुनी, या बकत, भले मानस, अब तो हम दुकान बढ़ावे को जा रहे हैं बहुनी ही करानी हो, तो कल मुँँ अंधेरे आ जाईयो अरे कल मुँँ अंधेरे भी आ जाऊंगा, इस वकद तो मिठाई तोल दो किती? एक रुपए की बढ़िया देना लाला, ता जी हाँ हाँ, बिल्कुल ता जी, चल रहे कुईया, मिठाई तोल एक रुपए की बढ़िया सी अच्छा है लाला जी हाँ, तो चौबे जी, कहा आग्या है? अजी, आग्या आग्या क्या है लाला जी? नेक आज सेर दूद बनाओ, बामे मलाई नेक प्रेम से डार दियो पहले जे बताओ महराज, कि नकत पी हो या उधार? जी लाला जी, जे नकत ही समझो, मेरो मतलब है उधार तब तो चौबे जी, फिर पाओ भरी पी हो, हाँ रे गुया, तुल गई मिठाई? आजी तुल गई, ये लो भाईया, अपनी मिठाई ये रुपिया लो लाला, अच्छा लाला राम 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 भाईया, आते जाते रही हो सुनना भाईया, तुम्हार ये नोट तो मेरे पास तो जो कुछ है, वो ये ही है, लाला देखो, नोट खराद है, तो रहने दो मिठाई, लाला, मैं फिर कभी ले जाऊँगा, ये लो राम राम, ये का कह रहे हो, मिठाई तो ले जाओ, मैं नोट रखे ले हूँ, नहीं चलेगा, तो फिर बदल लूँगा बहुत अच्छा लाला, मैं नहाँ नोट मिलते ही, यहाँ चलाओंगा, अच्छा जाराम जी के लाला, चाओ वे जी, लांग सभालो, अपनी फिर धीली हो गए जाग रहा है, यहले मैं तिरली मिठाई लाया है, नटकट कहीं का हसता है, मिठाई के सुगंद नाक में पहुची ना, सब समझता हूं, खाले, खाले, खुब ठूंसके खाले, और अब रोया के पिटा, समझा, मुझे रोने से बहुत चड़ा है, अब नहीं रोंगा तो शुरू हो जा, यहले गुलाब जमन खा, खाले, देख इसमें एक चीज बढ़िया होती है, मुझे अंदर जाते घुलने लगती है, दातों को बिल्कुल कश्च नहीं होता समझा, खाले, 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 अरे संकोच मत कर, तू तो दिन भर का भूका है, खातो रहा हूं, तू भी तो खाओ ना, खाता हूं, खाता हूं, सुन्दर तेरा नाम क्या है, मधुआ, हस्ता कैसा है मधुआ, खाले, यह गुलारी खा, लगनों की खास चीज है, देख लगनों की गिलारी बहुत मशूर है, पान की और मावे की बी, देख तो सही क्या पड़िया सुगन दा क्या वहारा रहारा तुम भी खा ना मैं भी खा physics ने ने तुम ने खा गे तो मैं भी ने खाओura क्या बच्पणा करता है क्या निय hiking क्या भान आप तुम भूर हम दुम घाए इसका दिल मांझ जाएगा इसका दिल तो न तूर, खाले इससे शावज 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 अब तुम भी तो खाना, मेरा पेट तो भर गया अरे इतनी जल्दी पेट भर गया, ये इतनी सारी मिठाई कौन खाएगा तुम और कौन, मेरा पानी पिऊँगा, पानी कहा होगा देख उस कौने में वो मिठी की सुराई है, दो एक दिन का बासी पानी है पर कोई हर्ज नहीं है, धका हुआ है, गिलास भी भी होगा अच्छा सोचा था, आज साथ दिन बाद भर पेट पी कर सूँगा, लेकिन ये छोटा सा रोना पाची कहीं का, ये जाने कहां से आदम का पी लियास भानी, अब सूँगा, नीद आ रहे है अरे नीद आ रहे है, तो जाके सूजा, हाँ, ओड़ेगा क्या अच्छा ठेर मैं अपना कोट उतारता हूँ, कोट, ये ले कोट ओड़ के सूजा, मैं कंबल था नहींगा अच्छा फिर असना शूख करती है नट करती है कितना दिन चड़ाया हाँ, हो, मत हुआ सोराय विचारा, हाँ खुटनों से ठुड़ी लगाया, सिगड़ा हुआ सा अब इस बच्चे को लेकर मुझे भी घरबारी बनना पड़ेगा जो बात मैंने कभी सोची भी नहीं थी, वो ही होगी क्या जिससे आज तक केवल बूतल का ही अथिकार था उसके अंदर आज इतनी माया बंता जागुठी यह जोटा सा पाची मेरे चिगन दे क्या करने आया है क्या करूँ कैसे न उनों का पीट भरेगा कोई काम करूँ पर क्या है नही नहीं इससे तो अच्छा है भागा दू इसे हाँ मैं भागा दूगा इसे बस यह जरा आख तो खोले यह मैं भागा दूगा मैं कोई जंजट नहीं पालता क्या हो गया गया जाग गया ठीक है उठ कुछ खाले वो रात की मिठाईयां बची हुई है वा, बिना मुहाथ होई ही खालूं देख मत हुआ, देख, ज्यादा बातें मत बना समझा चल्दी से मिठाई खाले और अपनी राह देख पर, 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 जाओ कहाँ? अब ये भी मैं बताऊंगा ठीक है, पहले मुहाथ दुआ, बाहर नीम के सामने नल है अच्छा जी क्या मुसिबत है, कुई, इसका थो ठिकाना ही नहीं है मेरा ये खुन ठिकाना है ये भी भागवान मेरे ही गले आके पड़ा है ठीक है, ये ठीक है मैं अभी याँ लोटूँगा ही नहीं ये ठीक है, ले बच्छू, रहे इस कोट्री में सरा के ले रहने कभी था मजचक, मैं लोटूँगा ही नहीं आगे है रहने को, जैसे इसके बाप की कोट्री है यहां गूमती के किनारे बैठे बैठे मुझे कई घंटे हो गए, सोचते सोचते दिमाग चंजना गया, मगर समझ में नहीं आ रहा इस छोटे से रोने बच्चे से छुटका रहा के सिपाऊं… यह तो ते है, मैं अब कोट्री में लोट करने ही जाऊँगा… आजी, मैं मुफत में कोई जंजट नहीं पालता, मैं कोई जंजट नहीं पालता, आहहً आखिर आज तुम मुझे मिल ही गए, अरे मैं तो तुम्हें खोजता खोजता ठक गया, कई साल बात दर्शन हुए तुम्हारे, क्या लखनव से बाहर चले गए थे, ये किस से कह रहा हु भाई, अरे भाईया, तुम ही से कह रहा हूँ, मुझे पहचान नहीं रहे हो, आज क्य सवेरे सवेरे ही पी आयो, तुम राम जी हो ना, ठीक पहचाना, मैं राम जी हूँ, हरे माफ करना भाईया, मैं तो बिल्कुल ही भूल गया था, बात यह ना कि कई साल हो गए है, हाँ, दो तीन साल से तो उपर ही हो गए है, अरे भाईया, तुम्हारे रुपियों का तो दो लिया था, जिस दिन मैंने तुम्हें करजा दिया, अरे नहीं भाईया, ऐसी बात नहीं है, मैं तुम्हारी पाई पाई चुका दूँगा, उसकी तो अब मुझे कोई आशा नहीं, मुझे तो लगता है, पिछले जन्म का मैंने ही तुम्हारा ये करजा चुका ना था, इस जन्म मैं चुका दिया, अब मेरी तुम से केवल एक प्रार्थना है, प्रार्थना मुझे से, क्या, अरे वो जो तुम्हारी सान देने की मशीन मैंने तुम से ले ली थी ना, उसे वापस ले जाओ, मैंने उसे बेचने की बहुत कोशिश की, लेकिन किसी ने उसके इतने पैसे नहीं बोले जितने मैं मांगता था, सो वो मेरे पास वैसी की वैसी पड़ी है, अब कहीं कूडे पर फैंकने की बजाए, मैं यही अच्छा समझता हूँ, कि तुम्हे ही उसे वापस कर दूँ, अच्छा, ठीक है वाईया, मैं अभी चलकर उसे उठा लाता हूँ, मधुआ, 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 कहाँ चला गया है, मिठाई जोकी त्यू रखी है, क्या, मुझसर रूट कर चला गया है, पर कहा, उसका तो कुछ ठीकाना है नहीं था, हाँ, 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 सुवा मैंने उसे डाटा जो था, हाँ, अरे, वो मेरे ही कारण इस तरह भूगा ब्याषा चला गया, मैं बहुत बापी हूँ, मेरे आशरे पर वो बच्चा यहाँ आया। और मैंने किस प्रहमी से उसका अश्रा तोड़ा। पता नहीं कहां चलागिया होगा। मैं 태CH bitcoin कहा हों? म मैं कहां धूणों उसका है। मधवा FROM मधवा मधवा लोटा मधवा it तुझे कभी नहीं होग, तुझे कुछ नहीं कहुंगा मैं बादा करता हूं. मैं कसम खाता हूं मैं कभी कुछ नहीं होग खाल मध्धुआ भाया तु क्या चला था, लुखा रिट कई सिसके तु मुझसी नाराज हो था नहीं तो पिर करव चला के था मैं तो तुम्हें धूड़ने काया था कहा सुबह तुम अचानक चली गए तुम्हें बड़े जिन्ता में पड़ गया फिर मुझे ध्यान आ गया तुम रात को नीन में अपने आप से कह रहे थे बाराने का पववा और चाराने की चाट ने, ने, चाहराने की पकोड़ी, तो मैंने सोचा कहीं तुम उन दुकानों पर तो नहीं चले गए, मैं जितनी दुकाने चानता था, वहां सब पर तुमें ढूंडा, तुम कहीं मिले ही नहीं, तम मैं घर आ गया, कि शायद अब तुम घर आ गया हूं? हाँ मतुआ मैं फिर खारा गया हूँ लेकिन तुम गए कहा थे नहीं कहीं भी नहीं यहीं गोमती तक और और यह क्या ले आये हो अपने साथ यह यह मेरी सान देने की मशीन है मतुआ एक जगा रखी हुई थी अच्छा एक बात बता तुने सुभा मिठाई क्यों नहीं खाई तुम्हारे बिना कैसे खा लेता अज तुम आगे तुम्हार साथ काऊंगा अच्छा मतुआ एक बात बता अब तु कहां जाएगा काही नहीं यह लो अरे फिर यहां क्या जमा गड़ी है कि मैं खोद खोद कर मिठाई के लाता रहूंगा नहीं कोई काम करना चाहें नहीं काम करेगा जो कहो अच्छा तो सुन आज से तुझे मेरे साथ घूमना पड़ेगा यह मशीन तेरे लिए लाया हूं आज से तुझे ओजारों पर सान देना सिखाऊंगा सीखेगा सीखूंगा जो कहोगे पर उन ठाकु साब की नौकरी नहीं करूँगा अच्छा, ठीक है, तो जा, वो कंबल और कोट उठाला, मैं मशीन उठाता हूँ अच्छा जी लगता है अब तो मुझे शराब ना पीने की भी सौगन देनी पड़ेगी उठालाया हूँ कंबल और कोट, लो, अब चलो ना चलो, अच्छा मधुआ अगर तेरे बाप ने मुझे पकड़ा तो कोई नहीं पकड़ेगा, मेरा बाप मर चुका है, चलो भी अच्छा अच्छा, चलो मधुआ भाईया मधुआ अब मेहनत मजूरी करेंगे हाँ भाईया मधुआ मधुआ हमेशा हस्ते खिल खिलाते रहेंगे हाँ भाईया मुसीब्तों से कभी नहीं खबराएंगे हाँ भाईया मधुआ मधुआ मैं अब कभी शराब नहीं पियूँगा अच्छा भया कभी नहीं पिऊंगा अच्छा भया मधुआ तुआ मुझे छोड़कर बच्छा ना ने ने भया हमेशा मेरे साथ रहना मधुआ अच्छा भया मधुआ हम दोनों साथ साथ रहेंगे हमेशा साथ रहेंगे हमेशा साथ रहेंगे हमेशा मधुआ अभी आपने श्री जैशंकर प्रसाथ की सुप्रसिध कहानी मधुआ का ये रेडियो नाट्टे रूपांतर सुना रेडियो नाट्टे रूपांतर श्री सत्यंद्र शरत ने किया निर्देशक थे श्री सुदर्शन कुमार प्रस्तुतिकरन सहायक श्री महफूज हसन और तक्नीकी सहायक श्री रंजीत भट्टा जारे नाटक में भागलेने वाले कलाकार थे सर्व श्री अरूण माथूर रामवतार शर्मा सैयद नाजीम हुसेन एसपी शुकला प्राणवीर प्राण एनपी कोठारी और सुश्मा कौशिक ये नाटक केंद्री नाटक के कांश द्वारा आकाश्वानी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया